सो बच्चे पार्टी, इकोनॉमिक्स का पेपर आ गया है, डरने की बात नहीं है। कुछ Last Minute Tips आपके लिए लेकर आया हूं। सबसे पहले आप जब भी एग्जामिनेशन हॉल के अंदर पहुंचेंगे, आपको एमसीक्यू देखकर लगेगा कि यार ये तो मुझे आता है, मैं इसका वाइल्ड गेस कर सकता हूं। बट आप प्लीज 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 स्टार्टिंग के डेढ़ घंटे के अंदर प्लीज गेस वर्क कोई भी नहीं करेगा। कोशिश करेंगे कि 60 क्वेश्चन सब लोग अच्छे से निकाल लें, 100% सही करके आए, ठीक है ना। गेस वर्क से अक्सर ऐसा हो जाता है कि कहीं ना कहीं सही किए हुए क्वेश्चन में भी आपको नेगेटिव मार्किंग मिलना शुरू हो जाएगा। स्ट्रेस होगा, आपको लगेगा कोई बात नहीं यार, ये क्वेश्चन मेरे को सही लग रहा है, इसमें सही कर सकता हूं, लेकिन जब तक आप 100% कॉन्फिडेंस नहीं होंगे प्लीज आप गेस वर्क नहीं करिएगा। अगर आप डेट में, इकोनॉमिस्ट के नेम में अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो उसमें बिल्कुल भी वाइल्ड गेस मत करिएगा, आपकी probability of getting wrong answer वो बढ़ती चली जाएगी। इसलिए गेस वर्क को अवॉइड करें, आराम से चिल होकर पेपर देने के लिए जाएं। आप इतने आराम से पेपर देने के लिए जाएं, लगेगा कि यार बस मुझे ही सब कुछ आता है। और जब कोई आपसे बात करना चाहे कि यार तुमने ये पढ़ा तुमने वो पढ़ा, आराम से जेब से निकालिए 5 स्टार, बढ़िया 5 स्टार छीलिए और खाते रहिए। किसी से बात करने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसा लगना चाहिए इतना केयर फ्री इंसान कौन हो सकता है, इतना केयर फ्री इंसान वही हो सकता है जिसने आराम से पढ़ाई की हुई है और टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आराम से जाओ, मजे से पेपर देकर जाओ। अवॉइड करो गेस वर्क, एटलीस्ट डेढ़ घंटे के अंदर कोई भी गेस आपको नहीं मारना है। 60 क्वेश्चन तो आराम से सही सही निकाल लेने हैं, उसके बाद देखने हैं कि हमको और कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। सो बस इतना सा ही बोलना चाहता हूं। ये थी मेरी last minute tips. Wish you all the best. भूलना मत 5 स्टार ले जाना।